दूर से ही पूरे हर्याना में रेवाडी की एक खबर आ रही है कि रेवाडी से हमारे भाई चिरंजीव बड़े भहुमत से जीतने जा रहे हैं रीवाडी हलके ने ठाना है हय até हरेना में कॉंगरे दीश की सरकार को लाना है और दियर इसामत के पूरेघना प्रदेश deal को प्रती बहुते हम पूरे परदेश से कोने कोने से लो बात आ रही है कि बीज़ेपी की सरकार कॉंगरेज़ पार्टी की सरकार घरियानहें आ रही है लोगों ने Bदलाओ कामन मना लिया हरियां नमें बीजे प्रदेश का कुशासन दस साल तक घरिजेक़् का में किसरे ने किया को फ़ेह काम नहीं किया इनोंने परियंदी परोट परक्र डिल्ली के तीन तरह आज दस साल का पॉस्छल ऱहाँ स्षट प्रदेश आज बेरोज़ारी में नंबर एक आज वो प्रदेश हर्याना अपराजदर क्राइम रेट में नंबर एक आज वो प्रदेश हर्याना नसे में देश में नंबर एक प्रश्टाचार महंगाई और उपसे बदहाली क्योंकि विकास की तरफ तो त्यानी नीरा सब को उल जा दिया किसी को प्रॉपर्टी आई डी फैमिली आई डी पोटल में आम नागरिक को नौजवान को कच्छी भर्तियों में चीटी में कहीं जाती धर्म पे लोगों को उल जा दिया काम कुछ किया निया नुक्सान किया और इसलिए को विकास और खुशाली के रस्ते पर लेके जाने के लिए लोग का हमें साथ मिलें जिने चुनाव से पहले सामागा अब जा रहे हैं कितनी सीट एक्सक्ट करें कि अभी जो मावला आप देख पा रहे हैं तुमाम जाता है तो बड़े भावमत के साथ वंगरिस की सरकार बनने जा रहे हैं किसमें क्या है कि मैं समझता हूं कि कॉंग्रेस पार्टी और भाजपा में फरक एक है कि दस साल की बीजेपी की सरकार के कारेकाल के बाद भाजपा के नेता अपने काम बता के वोट नहीं मांग रहे कंग्रेस को're निशाने पर रख यह जारूपा कोंग्रेस की राजनीतिक को निशाने पर पौड़ा साब को निशाने पर न swell हम देस साल के बाद भी कामनी गिनवा रहे और हम दस साल विक्स मेरे कर भी हम यह बताры के बाद भी आते हैं हैं बड़े बड़े नेता बिल्ली से इनके आ यह तो यह नेता कह रहे हैं कि हम इसाब में देने वह नहीं पहले भी का था तो यानि की दस साल में कुछ किया ही नहीं किया बंटाधार किया किसी लिए अपने प्रकाइन वह थो उन्होंने जवाब दे धी वह इन्हों किया रहा हूं क्योंकि भीजेप आईटी सेल में लगते विजेपी का आईटी सेल को लोगों से कोई मतलब नहीं हर्याना की जनता इतनी परिशान हो उसको को मतलब निई कि अंदर कॉंग्रेस के बड़े भवमत से सरकार बनेगी यहीं मारा लक्ष है बदलाव हो हर्याना में कॉंग्रेसी सरकार बने जो हर्वर को साथ लगके सरकार बनेगी तो विधायक दल की भावना जानने के लिए ऐसी अफ़रवर आते हैं और कॉंग्रेस का शीज नेतित अपने विवेक से फैसले लेता है यह हमारी पदिती और प्रणाली है लेकिन एक बात मैं सही मान रहा हूं आपकी बात धन्यवाद करता हूं प्रेस के हमारे कौन बनेगा और किस पत्पर बनेगा यह हमारी बहुत बड़ी नेतिक जीत है कि मान के चल रही है तो हम इस बात के लिए आपका धन्यवाद हम धन्यवाद ही है आपका आप चाहते कि सरकार माने के बात करेंगे सबसे बड़े मसला है बेरोज गारी का आज आपने देखा न इस गर्मेंट में तो नियाव जगिक छेत्र ने लगा निवेश नहीं हुआ निजी छेत्र में रोज्या सरकार नहीं हुआ और सरकारी नौकरी समाप्त कर दी गई जो बची कुची थी वो बड़े बड़े पेपर ली घोटा ले भरती घोटा ले उनकी भेट चड़ गी अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24